प्रेंड्स वेलकम टू पीओ टीवी फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम आपको इस सल्वार की स्टिचिंग करके बताएंगे हमने आपको एक सल्वार की कटिंग करके बताई थी जिसकी पिक्चर आपको साइड में शो हो रही है लेकिन हमने इसकी स्टिचिंग करके नहीं बताई थी पर हमारे कुछ विवर ने बोला है कि हम आपको इसकी स्टिचिंग करके बताएंगे कि स्टिचिंग करके बताएंगे और अगर आप कटिंग की वीडियो देखना चाहते हो तो आपको कटिंग की वीडियो का लिंक इस वीडियो के एंड में मिल जाएगा या फिर आप डिस्क्रिप्टिप्शिन भॉक्स में चैक कर सकते हो जब आप सलवार की cutting करोगे जो पिक्चर में दिखाया गया आपको method उस method से तब आपके पास इस तरह से एक ये दो कलिया है दो कलियों के साथ साथ इस तरह से दो side piece जुड़े वह नजर आएंगे और दो कलिया इस तरह से देखिए अलग से इस तरह से होगी आपके पास इनके साथ कोई side piece नहीं है side piece या फिर पला बोलते हैं और आपके पास इस तरह से बैट होगी तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि किस तरह से आप इनको attach करोगे सबसे पहले यह देखिए यह इस तरह से यहाँ से पकड़ेंगे और यहाँ से पकड़ते हुए इस तरह से इस side piece पे यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे यह हमारी कली और side piece यह देखिए इस तरह से attach हो जाएंगे और इसी तरह से यह देखिए यह भी हमारा side piece इस कली के साथ attach है यह मैं आपको wrong side उपर की तरफ करके दिखाती हूँ इस तरह से इसको भी हम इसी तरह से ऐसे पकड़ते हुए यहाँ पर सिलाई लगा देंगे यहाँ से इस निशान से पकड़ते हुए कटिंग कोई नहीं करने है यहाँ से बस इसी तरह से पकड़ते हुए सिलाई लगा लेंगे यह इस तरह से हमने एक side piece इस तरह से इसको attach कर लिए यह देखिए यह हमारी सिलाई आ गए यहाँ पर कली और side piece जो है attach हो चुके है इसी तरह से दूसरे पर भी सिलाई लगा लेंगे यह इस तरह से यह देखिए यह side piece भी हमारे इस कली से attach हो चुका है अब हमने यह देखिए यह कली के साथ side piece इसको यह सिल दिया है एक कली और एक side piece यह हो गया एक कली और एक side piece सिल लिए है यह right side है और यह wrong side उपर की तरफ है यह इस तरह से हमारे दो कली और दो side piece हो चुके है यह crotch है अब हम यहाँ पर crotch किसी डाई लगाएंगे अब हमने यहाँ से हिंके crotch सिल लिए है यह देखिए इस तरह से हमारे attach हो चुके है सेंटर में से इस तरह से यह crotch attach हो चुका है अब इसकी एक side में हम हमारे पास जो यह दो कली और हैं अम इन में से एक कली लेंगे इस तरह से right side यह उपर की तरफ है इसकी और इस कली की right side है right side से right side मिलाते हुए इस तरह से यह उपर की तरफ wrong side है इसकी इस तरह से रखते हो यहाँ पर सिलाई लगा देंगे जो हमारा दूसरा कली का पीस है हमारे पास ये वाला पीस लेंगे और इसको भी इसकी राइट साइड से इसकी राइट साइड इस तरह से मिलाते हुए यहाँ पे रखेंगे और यहाँ पे सिलाई लगा देंगे हम आपको सिडाई लगाने के बाद आगे प्रोसीड करते हैं ये इस तरह से हमने कलियां टैच कर लिए इस तरह भी और इस तरह भी, ये इस तरह से हमारा ये सलवार टैच हो चुखी है, ये एक कली है उसके बाद ये साइड पीस और यह सेकिंड कली सेट साइट पिस है और यह पोर्त कली को तो यहांसे जो दूस्य कली का क्वाँ इसको ओर यहांसे चुछ और है यह यह दोनों को इस तरह करते हुए कि इस तारहे में कर लूब नीक यह आ पर दंब स्टिच देबिंगे जिए कि एस तरह केंड़ सब्सक्राइब ऑफिर बार प्रच लाइन के चलते हैं। Brain चैनल पीन प्लिट्स हो तो इस दोज़ें पे तो प्लित हैं। при वह ऊनल के और को सब्सक्राइब करें वी propre सब्सक्राइब माँपे फ्ली को अंहुंत कैंएस। सित इसी सेंटर पॉइंट से 3-2 इंचप पर यहां पे भी हम प्लीर्स टालेंगे, और इसी तरह से बैक साइड में भी एक-एक प्लीर्स डालेंगे, स lur प्ले यह, क्रॉच, इस से 3 इंच cabinet करेंगे और इस side भी 3 इंचीस पर उचिकа क्लेंगे इस तरह से यह मंने ऐसमारा है और दोनों तरफ यह प्राक थेंगे यह इस तरह से हमने यहां पे रफ स्टिच दे दिया और यह मारा दे देखिए दोनों तरफ एक एक प्रीट आ चुका है अब हम यह जो हमारी फ्रंट वाली साइद है तो जवसरे माक्स जलगाक साई रिकूं sadece सब्सक्राइब भी और कहंut में दरबए इस तरहेever को पॉर्ज फोलप के तरह से संट्र नेस एलेदें देखे और प्रीट सीध कर देती सुझे्धस फरी में दीचेयर होगेन इस सलया की दारेक्शना उपोजित साइड में करेंग, इस तरह से करेंगे इस तरह से करते में मैं पूरा साइस्ट करने के बाद दिखाती हूँ, यह इस तुरह से अपने दोनों तरफ फीर स्पिर कुली है हैं से यहां से छुबद उपर वाले स्टोड को बाद में नाढला से प्रक में पूरा स्टृच abp यहां से इस तरह से पूरी बैल्ट में स्टिच दे देंगे अब यह देखे हम नारा डालने के लिए जगा बना लिए और यहां से इसको इस तरह से फोल्ड करते हुए देखिए इस तरह से सिलिया है अब यह जो हमने प्रीट से डाली है यह हमने कहां तक डाली है यह भी हम आपको बता देते हैं जैसे हमारी बैल्ट की फ्रंट साइड यह है तो हम इसको यह देखे जैसे यह हमारा इस तरह से यहां तक हाफ हो जाता है बैल्ट का इस तरह से हम फोल्ड करेंगी जब हम इसको कोल लेंगे तो इस तरह से दोनों तरफ से इतना इतना छोड़ते हुए यहाँ पर हम यह फ्रंट की तरफ रखेंगे बैल्ट का यह वाली साइड हम फ्रंट में रखेंगे यहां पे हम इसको इस तरह से सिल लेंगे और बाकी जो बच जाएगी बाकी में हम सारी में ऐसे सिलाई लगा लेंगे अब हम पहले आपको यहां से लेके यहां तक फ्रांट तक सिल के बद रख के बताते हैं कि इस तरह से सिलेंगे अब जब हम बैल्ट को अटैच करेंगे तो यह देखिए यहां पर क्रॉच है यहां पर हम इस तरह से रखते हुए इसको इस तरह से रखते हुए इस तरह से यहां पर सिलाई लगा लेंगे यहां से यहां और यहां से यहां तक इस पॉइंट तक इस तरह से सिलाई लगाने के बाद यह इस तरह से हो जाएगा हमारा इस तरह से आ जाएगा इस तरह से रखते हुए फिर हम इस तरह से हम बैल्ट को रखते हुए पूरी सलवार में इस तरह से यहाँ पे रखते हुए ऐसे स्टिच कर लेंगे यह देखे इस तरह से हमने सिलाई लगा ली है यह हमने अटैच कर ली है सलवार से यह फ्रंट साइड है और इस तरह से बैक साइड है अब हमे देखिए इस तरह से सलवार की मोरी बनाएंगे दोनों मोरी के अंदर हम आपको एक में कप्ड़ा लगाके दिखा द हैं किस तरह से लगाते हैं हम कप्डा उस तरह से लगाते हुए फिर हम मोरी का डिजाइन रेडी करेंगे यह हमने सलवार की मोरी बनाने के लिए बुकरम का पीस लिया है इसकी हमने जो चुडाई लिया है यह हमने सवा 2 मीटर लिया है और हम इसको यह हमने कपड़ा लिया है इस स्ट्रिप पर रखते हुए इसको हम रेडी करेंगे और इस कपड़े की जो हमने चुडाई लिया है य तो हम जितनी हमारे ये सलवार की मोरी है इससे हम करीब करीब 4 इंच एकस्टा रखेंगे इसकी लंबाई कशाइन। 2 तक ले लें गे हम और इसको rock को कपडे पे इस थरह से रखतेई हुए यहाँसे की है चीप पंधाश की हैं essi अरु वालेस फीब यहाँ चोड़ते हुए इस तरह से जिए अगर आपका फोड़ा ऑटे रखते हुए इस तरह को अगर आप यह शूरोग ऑना हों चाहिए हुआ गारे भूता है। यहां से तबराबर यह रखते हुझाए इस modèle एक्स्ट्रा कपड़ा है, इसकी दोनों तरफ से कटिंग कर देंगे अब हम इसके साथ इसी सिलाई के साथ यहां पर एक फूट का गैप छोड़ते हुए एक और सिलाई लगा देंगे इस तरह से सिलाई लगाने के बाद अब हम इसकी रॉंग साइड ऊपर की तरफ करेंगे इस तरह से और यह जो हमने स्ट्रिप पर टैच की है इसके यहां पर किनारे पर सिलाई लगाएंगे यह इस तरह से हमने यहाँ पर इस ट्रिप के किनारे पर सिलाई लगा ली है अब यह देखिए राइट साइड यह हमारा इस तरह से यह रेडी हो चुका है अब आप इसमें अपनी मर्जी का जिस तरह का भी चाहो आप ऐसा इसमें डिजाइन बना सकते हो हम आपको दोनों मौरी के डिजाइन बनाने के बाद उसके आगे नेक्स्ट प्रुसीड करते हैं यह इस तरह से यह हमने मौरी का डिजाइन कंप्लीट कर लिया है यह राइट साइड उपर की तरफ है अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करते हुए जितनी हमने मोरी डेटी करनी है तो यहां से हम रखते हुए उतने पर माक कर लेंगे जैसे इस केस में मैंने 6.2 इंचिस रखनी है तो हम 6.2 इंचिस पर माक कर लेंगे और यहां पर हम करीब करीब 1.5 इंच के करीब यहां पर हम इससे एक्स्ट्रा लेंगे जैसे हमारा 6.2 इंचीज हो गया तो हम यहाँ पर हम पॉने 8 इंच के करीब ले लेंगे इस तरह ऐसे अब हम इंचीज डेप को इस तरह से इन निशानों के पास इस तरह से रखते हुए इसको मिला लेंगे इस तरह से अब हम इस पर स्टिच दे देंगे इस तरह से सिलते हुए हमारी कोच की सिलाई आगी है यहां पर इस तरह दोनों साइड की तो हम इसमें यह सिलाई से सिलाई इस तरह से मिला कर रखते हुए यहां से बिलकुल सिलाई से सिलाई मिलके आने चाहिए इस तरह से मिलाकर रखते हुए फिर इस पर सिलाई दे देंगे इस तरह से यहां पर सिल गया है अब हम इसी तरह से यहां पर सिलाई लगा लिए अब हम इसी तरह से यहां पर सिलाई लगाते हुए इस तरह से यहां तक इस साइड वाली मोरी प्याएंगे यहां से करते हुए इस तरह से पूरी सिलाई यहां तक घुमाएंगे अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगती है तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलेगा हमारी हर नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए नोटिफिकेशन बैल का बटन जूर दबाएगा थैंक्स वर बोचिंग बबाई